Hello everyone and welcome to Apni Kaksha. आज हम स्टार्ट करेंगे एनसीईआरटी का chapter number three of class twelfth matrix, या फिर बोल सकते हैं matrices. अब मैट्रिक्स और matrices के अंदर डिफरेंस क्या है? जैसे कि बोतल का बोतले हो जाता है, चश्मा का चश्मे हो जाता है, पापा का पापे हो जाता है, नहीं पापे नहीं, वैसे ही मैट्रिक्स का प्लूरल फॉर्म हो जाता है हमारा matrices. तो अब matrices यूज़ कहाँ कहाँ पर आता है? जैसे हम कंप्यूटर लैंग्वेजेस देखते हैं, उसके अंदर बाइनरी नंबर्स यूज़ होते हैं ज़ीरो और वन, तो उसके अंदर भी मैट्रिक्स यूज़ आता है जिसकी एंट्रीज होती है ज़ीरो या फिर वन। और जैसे सोशल मीडिया साइट्स जैसे कि टिंडर हो गया, फेसबुक हो गया, इसके अंदर हमारे म्यूचुअल फ्रेंड्स होते हैं और फ्रेंड सजेशंस होते हैं, इसके एल्गोरिदम के अंदर भी हमारा मैट्रिक्स काम आता है। और फिजिक्स की कई सारी ब्रांचेज हो गई जिसके अंदर आगे मैट्रिक्स बहुत ज़्यादा काम आएगा, जैसे कि क्वांटम मैकेनिक्स, ऑप्टिक्स और बाकी कई सारी बहुत सारी फिजिक्स की ब्रांचेज होती है। अब मैट्रिक्स होता क्या है? मैट्रिक्स कुछ नहीं है, बस एक रेक्टेंगुलर फॉर्म के अंदर कुछ नंबर्स को अरेंज किया हुआ है, कितने भी नंबर्स हो सकते हैं उनको अरेंज किया हुआ है, बस वो मैट्रिक्स बन गई। अब जैसे हमें यहाँ मैट्रिक्स दिखती है, इसके अंदर हम बोलते हैं कि इतना ऑर्डर है, इतने रो है, ये कॉलम है, ये क्या क्या होता है, ये क्या क्या चीज़ें होती है। तो हम बोलते हैं कि रो होती है वो इसके हॉरिजॉन्टल के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे रो हो जाते हैं, इसके वर्टिकल के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे कॉलम हो जाते हैं। मतलब ये कॉलम हो गया, ये दूसरा कॉलम हो गया, ये तीसरा column and so on so on, ये एन एनथ कॉलम हो गया। सिमिलरली रोज़ के साथ भी ऐसा ही होगा। तो ये सारी रोज़ हो गई और ये सारे हमारे कॉलम्स हो गए। अब रोज़ और कॉलम के अंदर हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि रोज़ इसको हॉरिजॉन्टल वाले को रोज़ बोलते हैं या फिर वर्टिकल वाले को रोज़ बोलते हैं, और कॉलम में भी सेम कंफ्यूज हो जाते हैं कि कॉलम वर्टिकल वाले को बोलते हैं या कॉलम हॉरिजॉन्टल वाले को बोलते हैं। तो इसके लिए एक छोटी सी स्टोरी है। मान लो एक कौवा है, कौवा मतलब कि क्रो, क्रो उड़ रहा है, हॉरिजॉन्टली उड़ रहा है, उड़ रहा है, उड़ रहा है, वो जाता है एक पिलर के ऊपर यानी कि कॉलम के ऊपर जाके बैठ जाता है और जाके कर देता है। तो इसमें देखो क्रो मतलब कि रो, क्रो और रो राइम कर रहा है, तो इससे हमें याद रखना है कि क्रो हॉरिजॉन्टली उड़ रहा है मतलब हॉरिजॉन्टल वाले सारे रो होते हैं, और उसने कॉलम पे जाके मतलब पिलर के ऊपर जाके उसने कर दी, तो मतलब कि वो कर दी, वो कैसे जा रही है, वर्टिकली नीचे जा रही है, तो वर्टिकली नीचे कॉलम के ऊपर जाएगी। इससे हमें हमेशा याद रहेगा कि रो कौन सा होता है और कॉलम कौन सा होता है। अब देखते हैं ऑर्डर। ऑर्डर क्या चीज़ होती है? जैसे कि ये वाला मैट्रिक्स है, इसके अंदर एन रोज है और एम कॉलम्स है। अब जैसे कि ये वाला मैट्रिक्स जो कि हमें दिया हुआ है, इसके अंदर कितने हैं, वन टू थ्री ऐसे करके एन कॉलम्स है और टोटली वन टू थ्री ऐसे करके एम रोज है। तो इसका ऑर्डर हो जाएगा हमारा एम क्रॉस एन। ये हो गया हमारा इसका ऑर्डर, मतलब कि ऑर्डर हो जाएगा एम क्रॉस एन, जिसके अंदर एम होगी हमारी नंबर ऑफ रोज और एन होगा हमारा नंबर ऑफ कॉलम्स। हमेशा ये याद रखना है, चैप्टर के अंदर लास्ट तक ये याद रखना है, हमेशा पहले आएगा रो फिर आएगा कॉलम, चाहे कुछ भी हो जाए पहले रो फिर कॉलम। और अगर ये याद भी नहीं होता तो आरसीबी से याद रखो, आईपीएल की सबसे बेस्ट टीम है आरसीबी, तो उसके अंदर आरसीबी मतलब पहले रो फिर कॉलम और फिर बी से मान लो ब्रैकेट्स। तो अब जनरल फॉर्म क्या होता है मैट्रिक्स का?
कोई भी मैट्रिक्स है उसका जनरल फॉर्म हम ऐसे लिखते हैं, ब्रैकेट बना दिया, उसके अंदर हमने एलिमेंट्स लिख दिए, ये सारे होते हैं हमारे एलिमेंट्स, ये एलिमेंट्स सारे लिख दिए और इसके अंदर एलिमेंट्स लिखते हैं हम A one one, A one two. A one one मतलब कि फर्स्ट रो और first column, A one two मतलब कि फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम के अंदर। तो ये देखो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम के अंदर आ गया। सिमिलरली कोई भी हमें दे दिया, ए मान लो कि ए नाइन एट दे दिया, ए नाइन एट मतलब कि नाइन्थ रो के अंदर आएगा और एट्थ कॉलम के अंदर कहीं पे आएगा, तो यहाँ पर कहीं वो एलिमेंट आ जाएगा। तो उसका हमें एक एड्रेस पता चल गया डायरेक्ट उसके फॉर्म को रिप्रेजेंट करते समय। अब एलिमेंट्स को नेमिंग कैसे देते हैं, लिखने का एक शॉर्ट फॉर्म रहता है, उसको हम ऐसे लिखते हैं। तो कहीं पे भी ऐसी चीज़ आ जाए ना कि ए आई जे एम एन, मतलब कि एम क्रॉस एन ऑर्डर का वो मैट्रिक्स है जिसके अंदर आई जे मतलब कि आई वेरी कर रहा है वन से लेके एम तक और जे वेरी कर रहा है वन से लेके एन तक। तो इस वाले छोटे से फॉर्म का मतलब यही वाला है जो हमने इतना बड़ा मैट्रिक्स लिखा है उसको हमने शॉर्ट फॉर्म के अंदर ये लिख दिया। तो इसको हम बोलते हैं इसका कॉम्पैक्ट फॉर्म। तो अगर क्वेश्चन के अंदर ये आता है तो ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ डराने के लिए होता है, बस इस चीज़ को हमने आलस के चक्कर में छोटा करके लिख दिया। अब हम देखते हैं किसी भी डेटा को मैट्रिक्स के अंदर रिप्रेजेंट करते कैसे है। जैसे कि एक एग्जांपल लिया इसके अंदर, गेम वगैरह तो सभी खेलते होंगे, उसके अंदर देख लो, जैसे एक प्लेटफॉर्म वन है और प्लेटफॉर्म टू है। पबजी पीसी प्लेटफॉर्म वन पे तीस डॉलर्स का मिल रहा है, लेकिन प्लेटफॉर्म टू थोड़ा सा ऐसा फर्जी सा है टोरेंट वाला, वहाँ पे हमें मिल रहा है पंद्रह डॉलर का। सिमिलरली अमंग अस फाइव डॉलर्स का मिल रहा है प्लेटफॉर्म वन पे और थ्री डॉलर्स का मिल रहा है प्लेटफॉर्म टू पे। फॉल गाइज भी फाइव डॉलर्स का मिल रहा है प्लेटफॉर्म वन पे और थ्री डॉलर्स का मिल रहा है प्लेटफॉर्म टू पे। और जी टी ए फाइव हमें मिल रहा है प्लेटफॉर्म वन पे थर्टी रुपीज़ का और प्लेटफॉर्म टू पे पंद्रह रुपये का। अब इसको मैट्रिक्स के अंदर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? अब जैसे इतनी बड़ी हमने टेबल बनाई, उस टेबल की जगह हम डायरेक्टली एक मैट्रिक्स बना लेते हैं, इस टाइप की मैट्रिक्स बना लेते हैं। अब इसके अंदर सिर्फ ये वाली मैट्रिक्स है, इससे हमें पता चल रहा है कि प्लेटफॉर्म वन पे प्राइस ये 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 और ये है और प्लेटफॉर्म टू पे प्राइस कुछ इस टाइप से है। और हम अगर कॉलम्स देखें तो वो आ गई हमारी प्राइसेस, और अगर हम रोज़ देखें, जैसे पहली रो के अंदर हमें पता है कि पबजी पीसी की प्राइस ये और ये है। अब मान लो दो प्लेटफॉर्म की जगह सौ प्लेटफॉर्म में दिए होते हैं तो हम उसमें से देख के बता सकते हैं कि सबसे लोएस्ट प्राइस कौन सी है और उस लोएस्ट प्राइस में हम खरीदते हैं ऑफकोर्स। वैसे ही अमंग अस की भी सारी प्राइसेस आ गई कि प्लेटफॉर्म वन पे ही है, प्लेटफॉर्म टू पे ही है। सिमिलरली फॉल गाइज और जी टी ए फाइव, इन सब की भी आ गई। तो इस तरह से हम डेटा को मैट्रिक्स के अंदर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब देखते हैं हम types of matrices. Matrices के कितने कितने टाइप्स होते हैं और कैसे कैसे होते हैं, कौन से कौन से होते हैं। सबसे पहली चीज़ आ जाती है कॉलम मैट्रिक्स। कॉलम मैट्रिक्स नाम से ही क्लियर है, अगर एक कॉलम है तो फिर वो मैट्रिक्स कॉलम मैट्रिक्स हो गया। दूसरी आती है रो मैट्रिक्स, ये भी नाम से क्लियर है डायरेक्ट, सिर्फ एक रो है इसके अंदर, तो ये रो मैट्रिक्स हो गया। नेक्स्ट आती है स्क्वायर मैट्रिक्स। स्क्वायर मैट्रिक्स मतलब कि जिसके अंदर नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स दोनों इक्वल हो, भले ही वो वन क्रॉस वन का हो या फिर टू क्रॉस टू का हो या फिर थ्री क्रॉस थ्री का हो। थ्री क्रॉस थ्री मतलब कि ऑर्डर थ्री हो गया उसका, ऐसा बोल देते हैं इसको। ऑर्डर थ्री मतलब कि उसका ऑर्डर हो जाएगा थ्री क्रॉस थ्री, उसको शॉर्ट फॉर्म में लिख लिया हमने ऑर्डर थ्री। स्क्वायर मैट्रिक्स के अंदर order one, order two, order three लिखते हैं, इसका मतलब डायरेक्टली क्लियर है कि थ्री क्रॉस थ्री या टू क्रॉस टू, ऐसे ऐसे। तो ये वाला एग्जाम्पल है हमारा थ्री क्रॉस थ्री के स्क्वायर मैट्रिक्स का।
फिर आता है डायगोनल मैट्रिक्स। डायगोनल मैट्रिक्स मतलब कुछ नहीं है, सिर्फ डायगोनल वाले एलिमेंट्स को छोड़ के सारे एलिमेंट्स हमारे हो गए जीरो। और डायगोनल मतलब सिर्फ इसके अंदर हमारे ये वाला डायगोनल ही होता है, ये वाला डायगोनल कभी नहीं होता। डायगोनल हमेशा ये वाला होगा, स्टार्टिंग से लेके एंड तक हमें यही चीज याद रखनी। तो इस वाले डायगोनल को छोड़ के सारे एलिमेंट्स हमारे हो गए जीरो। इसके अंदर भी ये वाले को छोड़ के सारे एलिमेंट्स हो गए हमारे जीरो। इसके अंदर भी ये वाले को छोड़ के बाकी कोई एलिमेंट ही नहीं बचा, तो जीरो क्या होगा। तो ये मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स, ये सारे के सारे हमारे हैं डायगोनल मैट्रिक्स। फिर आता है स्केलर मैट्रिक्स। स्केलर मैट्रिक्स क्या होता है? एक डायगोनल मैट्रिक्स जिसके अंदर सारे के सारे एलिमेंट सेम है। जैसे कि इसके अंदर नाइन है, जैसे कि इसके अंदर ये डायगोनल मैट्रिक्स है, बाकी सारे जीरो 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 है, लेकिन ये डायगोनल मैट्रिक्स में भी सारे elements root five, root five और रूट फाइव है, तो इसको बोलेंगे स्केलर मैट्रिक्स। सिमिलरली यहाँ पे भी डायगोनल मैट्रिक्स के अंदर एलिमेंट्स सेम है, मतलब माइनस थ्री और माइनस थ्री एक्जैक्टली सेम है, तो ये भी हो गया हमारा स्केलर मैट्रिक्स। और इसके अंदर डायगोनल एलिमेंट्स में एक ही एलिमेंट है, भले कोई भी हो, स्केलर मैट्रिक्स ही रहा, तो ये भी हो गया हमारा स्केलर मैट्रिक्स। इस तरह के मैट्रिक्स हमारे स्केलर मैट्रिक्स हो जाएंगे। फिर आता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आइडेंटिटी मैट्रिक्स मतलब एक डायगोनल एलिमेंट जिसमें सारे नंबर सेम हो और वो नंबर हमें पता है कि वो वन होना चाहिए, तो वो हो जाएगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। इसका मतलब ये हुआ कि एक स्केलर मैट्रिक्स जिसके अंदर डायगोनल एलिमेंट्स हमारे वन हो, जैसे कि ये हो गया वन वन वन, बाकी सारे जीरो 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 जीरो। इसके अंदर भी ये हो गया डायगोनल एलिमेंट्स वन वन, बाकी सारे एलिमेंट जीरो जीरो, और इसके अंदर तो एक ही एलिमेंट है और वो वन ही होना पड़ेगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स के लिए। तो ये इस टाइप के मैट्रिक्स सारे हमारे हो गए आइडेंटिटी मैट्रिक्स। फिर आता है जीरो मैट्रिक्स। जीरो मैट्रिक्स मतलब जितने भी एलिमेंट्स है उसके अंदर, जितने भी एलिमेंट्स है सारे के सारे जीरो, तो वो हो जाएगा जीरो मैट्रिक्स। जैसे कि ये वाला मैट्रिक्स, ये वाला मैट्रिक्स और ये वाला मैट्रिक्स, ये सारे हो गए जीरो मैट्रिक्स। अब जैसे कई बार दिया होता है कि एक ए मैट्रिक्स और एक बी मैट्रिक्स दोनों के दोनों इक्वल है। जब हम बोल रहे हैं कि वो दोनों के दोनों इक्वल है, उसका मतलब हमारा क्या हुआ? तो Equality of matrix के लिए सिर्फ दो कंडीशन होती है। पहली कंडीशन कि उन दोनों का ऑर्डर सेम होना चाहिए, दूसरा कि उन दोनों के एलिमेंट सेम होने चाहिए, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स। इसका मतलब स्ट्रेट मीनिंग ये है कि दोनों के दोनों एकदम जुड़वा भाई होने चाहिए या जुड़वा बहन होने चाहिए, जो भी तुम चाहो, तो फिर वो दोनों एकदम इक्वल मैट्रिक्स हो गए। जैसे कि एक ए मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, बी मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, तो इसके अंदर one one root three root three five five nine nine, ये सारे के सारे एग्जैक्टली सेम है, तो हम बोल सकते हैं ए इक्वल टू बी है। लेकिन अगर इसके अंदर five root three one nine दिया हुआ है, जैसे इसके अंदर ऑर्डर भी सेम है, सब सेम है, लेकिन इसके अंदर एलिमेंट्स, जैसा कि यहाँ पहला एलिमेंट वन था लेकिन यहाँ पे पहला एलिमेंट फाइव है, वन यहाँ पे आ रहा है, तो ये दोनों देखो एक तरह से देख सकते हैं डायरेक्टली कि ये दोनों जुड़वा भाई नहीं है, तो फिर हम डायरेक्टली बोलते हैं कि ए और बी इक्वल है ही नहीं। ए और बी को इक्वल होने के लिए दोनों को एकदम जुड़वा होना पड़ेगा। जैसे इसी का एक एग्जाम्पल लेते हैं हम। एक मैट्रिक्स ये दिया हुआ है two A plus B, A minus two B, five C minus D और four C plus three D, और दूसरा मैट्रिक्स ये दिया हुआ है फोर माइनस थ्री इलेवन और ट्वेंटी फोर, और हमें ये बोला है कि ये दोनों मैट्रिक्स इक्वल है, तो हमें ए बी सी और डी की वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करते हैं, सीधा करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को इक्वेट करते हैं, मतलब कि two A plus B four के बराबर होना चाहिए, क्योंकि वो दोनों को जुड़वा होना है, तो टू ए प्लस बी और फोर एग्जैक्टली सेम होना चाहिए, तो टू ए प्लस बी हमने लिख दिया four. Similarly A minus two B हमने लिख दिया minus three, five C minus D लिख दिया हमने इलेवन के बराबर, और four C plus three D लिख लिया हमने ट्वेंटी फोर के बराबर। ये सारे चार इक्वेशन बन गई। अब ये दोनों देखो, दो इक्वेशन दो अननोन, इन दोनों में देखो दो इक्वेशन दो अननोन, इन दोनों को डायरेक्टली सॉल्व करेंगे तो हमें ए की वैल्यू, बी की वैल्यू, सी की वैल्यू और डी की वैल्यू, चारों की वैल्यू मिल जाएगी।
सिर्फ इससे। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं हमारे बोर्ड्स के अंदर, एकदम ईजी ईजी से, लल्लू लल्लू से, एकदम चुटकियों में सॉल्व होने वाले हैं। अब हम देखते हैं ऑपरेशंस ऑन matrices. कोई भी मैट्रिक्स है उसके अंदर अगर हमें एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन ये सब करना है तो ये कैसे करते हैं? नंबर्स में तो हमें पता है लेकिन मैट्रिक्स में हमें नहीं पता। तो मैट्रिक्स में सबसे पहले देखते हैं कि एडिशन कैसे करते हैं। तो जब हम देखते हैं कि एडिशन कर रहे हैं तो हमें बोला है ए प्लस बी, तो मतलब कि जैसे ये वाला मैट्रिक्स हमें ए मैट्रिक्स दिया हुआ है और ये वाला मैट्रिक्स बी मैट्रिक्स दिया हुआ है, तो हम डायरेक्टली बोलते हैं इसके elements A one, A two, B one, B two है और इसके element C one, C two, D one, D two है। तो हमारे इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा ए वन और सी टू दोनों ऐड हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा। सिमिलरली ए टू और सी टू दोनों ऐड हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा, मतलब करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऐड हो रहे हैं और करस्पॉन्डिंग प्लेस पे ही आ रहे हैं। वैसे ही बी वन और डी वन दोनों ऐड हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएंगे। सिमिलरली बी टू और डी टू भी ऐड हो जाएगा और यहाँ पर आ जाएंगे। मतलब कि सारे करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स हमारे ऐड हो गए और ये मैट्रिक्स हो गया हमारा A matrix plus B matrix का मैट्रिक्स। इसकी प्रॉपर्टीज क्या होगी? सेम, क्योंकि सारे के सारे एलिमेंट्स नॉर्मली ऐड हो रहे हैं तो फिर इसकी प्रॉपर्टीज भी हमारी नॉर्मली हो जाएगी एडिशन वाली, मतलब कि ए प्लस बी और बी प्लस ए दोनों एग्जैक्टली सेम रहेगा, तो इसको हम बोलते हैं कम्यूटेटिव। नाम में कुछ नहीं रखा है, सिर्फ हल्का हल्का ऐसे देख लो कि नॉर्मल जैसे नंबर्स के अंदर जो प्रॉपर्टीज होती है वही वाली प्रॉपर्टीज इसके अंदर भी होगी। वैसे ही A plus B plus C हो जाएगा A plus B plus C, इसको बोलते हैं एसोसिएटिव। एडिटिव इनवर्स मतलब कि A plus B is equal to zero है तो बी प्लस ए भी जीरो होगा, इसका मतलब बी और ए एक दूसरे के एडिटिव इनवर्स है। और जीरो मतलब क्या हुआ, ये तो मैट्रिक्स है, ये भी मैट्रिक्स है, तो जीरो कैसे आ सकता है? जीरो तो एक नंबर है, लेकिन जीरो क्या होता है हमारा? जीरो होता है कोई भी एक मैट्रिक्स है, कोई भी जीरो मैट्रिक्स है ना, उसको हम डायरेक्टली जीरो लिख लेते हैं, ए बी की जगह उसको जीरो से डिनोट करते हैं, तो उसका मतलब यही है कि वो एक जीरो मैट्रिक्स है। फिर आता है fourth property, existence of additive identity. Additive identity क्या होती है कि ए प्लस जीरो हमारा जीरो प्लस ए के बराबर होगा और वो ए के बराबर होगा, तो जीरो हमारी एडिटिव आइडेंटिटी होगी इसके अंदर। और एक चीज हमेशा याद रखनी है कि अगर ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स ऐड हो रहे हैं तो इसके अंदर इसका ऑर्डर और इसका ऑर्डर हमेशा सेम रहेगा, तभी वो ऐड हो पाएंगे, वरना तो हो ही नहीं पाएंगे। सेकंड प्रॉपर्टी आती है मल्टीप्लिकेशन, मतलब कि मैट्रिक्स को एक स्केलर से मल्टीप्लाई कैसे करेंगे। जैसे कि मान लो कोई के स्केलर है और ए हमारी है मैट्रिक्स, तो ये रही हमारी मैट्रिक्स और के एक स्केलर नंबर है, कोई भी इंटीजर मान लो या कुछ भी मान लो, तो इसको अगर इससे मल्टीप्लाई किया तो के हर एक नंबर के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारा रिजल्टेंट मैट्रिक्स कुछ इस टाइप से बन जाएगा, K A one, K A two, K B one और के बी टू, इस टाइप से बन गया हमारे मैट्रिक्स। इसकी प्रॉपर्टीज क्या रहती है, के ऑफ ए प्लस बी हमारा के ए प्लस के बी हो जाएगा, नॉर्मली जैसे नंबर्स के अंदर रहती है, अभी तक तो कोई चेंज ही नहीं आया है। और के प्लस एल मतलब कि दो स्केलर है इंटू ए, हमारा K into A plus L into A हो जाएगा। नॉर्मली अभी तक नंबर्स वाली सारी प्रॉपर्टीज मैच कर रही है, तो अभी तक कोई डिफरेंस ही नहीं आया। अब हम देखते हैं कि नेगेटिव ऑफ अ मैट्रिक्स क्या होगा, मतलब ए हमें दिया हुआ है तो माइनस ए क्या होगा। डायरेक्टली हम सोच सकते हैं कि माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया तो माइनस वन तो एक स्केलर है, तो इसके सारे एलिमेंट्स माइनस वन से मल्टीप्लाई हो जाएंगे। और सब्ट्रैक्शन ऑफ अ मैट्रिक्स क्या होगा, इन दोनों प्रॉपर्टी से निकाल रहे हैं हम कि क्या होगा। जैसे कि ए माइनस बी दिया है तो इसको बोल सकते हैं A plus minus one into B, तो सबसे पहले बी को हमने माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया और फिर उसके बाद एडिशन वाली प्रॉपर्टी लगा दी, तो नॉर्मली हमारा इससे आ गया।
लेकिन अगर हम बाद में देखते हैं ना, तो बाद में हम डायरेक्टली देखते हैं कि जैसे ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स दिया हुआ है, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करना है, तो हम ऐसा नहीं करेंगे माइनस वन को पहले मल्टीप्लाई करेंगे फिर ऐसा नहीं, डायरेक्टली अलग से मैट्रिक्स निकालेगा और इसके करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को माइनस कर देंगे। ए मैट्रिक्स का फर्स्ट एलिमेंट और बी मैट्रिक्स का फर्स्ट एलिमेंट, इन दोनों को डायरेक्टली सब्ट्रैक्ट कर देगा, मतलब कि ए माइनस बी, और फिर वो उसके करस्पॉन्डिंग रिजल्टेंट मैट्रिक्स के अंदर आ जाएगा। डायरेक्टली ऐसे करते हैं, तो वो आगे क्वेश्चंस करेंगे तो डायरेक्टली समझ में भी आ जाएगा हमें। और एक टर्म रहता है trace of a matrix. Trace of a matrix क्या रहता है, जैसे कि कोई भी मैट्रिक्स दिया है उसके अंदर जितने भी डायगोनल एलिमेंट्स हैं ना उसके, उन सबका एडिशन उसका ट्रेस होगा। और ट्रेस कई बार क्वेश्चंस के अंदर ये वाला टर्म यूज हो जाता है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि ट्रेस मतलब कि डायगोनल एलिमेंट्स का एडिशन। अब देखेंगे हम कि दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। मतलब कि अभी तक तो हमने देखा कि दो मैट्रिक्स को ऐड कैसे करते हैं, एक मैट्रिक्स को एक स्केलर से मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, लेकिन अब हम देखेंगे कि दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। ये वाली जो चीज़ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और पूरे चैप्टर के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही वाली चीज़ है और ये बहुत काम आती है पूरे चैप्टर के अंदर। तो जैसे मान लो कि एक मैट्रिक्स हमें ये दिया हुआ है, एक मैट्रिक्स हमें ये दिया हुआ है, तो सबसे पहले दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने से पहले हम देखते हैं कि वो कंडीशन सेटिस्फाई कर रही है या नहीं। और कंडीशन क्या रहती है, जैसे ए मैट्रिक्स हमारा दिया हुआ है एम क्रॉस एन का और बी मैट्रिक्स दिया हुआ है हमारा ए क्रॉस बी का, तो ये कंडीशन रहेगी कि एन और ए मतलब कि अंदर वाले जो दोनों टर्म्स है, एम क्रॉस एन के अंदर पीछे वाला और बी के अंदर मतलब कि ए क्रॉस बी के अंदर पहले वाला, जो अंदर वाले टर्म्स है वो दोनों अगर एग्जैक्टली सेम है तो ही हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, वरना मल्टीप्लाई कर ही नहीं सकते, डायरेक्टली मना कर देना। और मल्टीप्लाई करके जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स आएगा उसका ऑर्डर हो जाएगा हमारा बाहर वाला, मतलब कि एम क्रॉस बी, ये हो जाएगा हमारा रिजल्टेंट मैट्रिक्स का ऑर्डर। तो जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम, इस वाले एग्जांपल के अंदर हमें एक ये मैट्रिक्स दिया हुआ है और एक ये मैट्रिक्स दिया हुआ है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? मल्टीप्लाई ऐसे करेंगे कि हम देखेंगे कि इसका ऑर्डर क्या है। सबसे पहले हम चेक करते हैं कि इसका ऑर्डर क्या है। इसका ऑर्डर है number of rows into number of columns रहता है, तो नंबर ऑफ रोज इसके दो है और नंबर ऑफ कॉलम्स इसके तीन हो गए, तो इसका ऑर्डर हो गया टू क्रॉस थ्री, और इसका ऑर्डर सेम सिमिलरली हो जाएगा थ्री क्रॉस टू, तो इसके अंदर थ्री क्रॉस टू, तो इसके अंदर थ्री और थ्री अंदर वाले नंबर सेम है, तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं ऑब्वियसली, क्योंकि अंदर के नंबर सेम है। और इसका जो रिजल्टेंट मैट्रिक्स होगा उसका ऑर्डर रहेगा हमारा टू क्रॉस टू, बाहर वाले नंबर। तो हम एक बाहर वाला एक मैट्रिक्स बना लेते हैं जिसके अंदर टू क्रॉस टू है, मतलब कि चार एलिमेंट्स रह गए। चार एलिमेंट्स कौन से हो गए, A one one, A one two, A two one और ए टू टू। अब हम इन चारों को अलग अलग निकालेंगे, जैसे कि ए वन वन जब हम निकालते हैं तो हम लिखते हैं कि ए वन वन क्या हो जाएगा, ए वन वन मतलब कि फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ए वन वन आ जाएगा। सिमिलरली ए वन टू के लिए हम फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे। अब मल्टीप्लाई करेंगे उसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि इसके अंदर हम फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हम बोलेंगे कि वन इंटू टू इसका फर्स्ट एलिमेंट और इसका फर्स्ट एलिमेंट, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, plus minus one into minus one plus two into five, बस ये तीन को ऐड कर दिया और हमारा जो नंबर आया वही हमारा हो जाएगा वो वाला एलिमेंट।
तो इसके अंदर हम जो स्क्वायर एलिमेंट बनाया था हमने टू क्रॉस टू का, उसके अंदर पहला एलिमेंट आ गया हमारा thirteen. Similarly A one two निकालते हैं तो मतलब कि फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, इसका मतलब one into seven plus minus one into one plus two into minus four directly कर देंगे तो हमारा वो आ जाएगा माइनस टू। तो हमारा सेकंड एलिमेंट मतलब कि I one two आ गया हमारा माइनस टू। सिमिलरली हम थर्ड और फोर्थ निकालते हैं, मतलब आई टू वन निकालते हैं, मतलब कि सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम का मल्टीप्लिकेशन ये निकालते हैं तो भी zero into two plus three into minus one plus four into five ये आ जाता है हमारा सेवनटीन। और फिर आई टू टू मतलब कि सेकंड रो और सेकंड कॉलम का मल्टीप्लिकेशन वो हो जाएगा हमारा zero into seven plus three into one plus four into minus four मतलब कि माइनस थर्टीन। सिंपली चार अलग अलग एलिमेंट निकाले। अब हम डायरेक्टली वो वाला जो मैट्रिक्स था जिसके अंदर हमारे चार एलिमेंट्स थे उसके अंदर डायरेक्टली पुट करते कि I one one तो हमारा थर्टीन आ गया था, I one two हमारा माइनस टू आ गया था, आई टू वन हमारा सेवनटीन आ गया था और आई टू टू हमारा माइनस थर्टीन आ गया था। तो इससे हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि A matrix into B matrix हमारा हो जाएगा इस टाइप से ये वाला मैट्रिक्स। और इसी चीज़ को हम मैथमेटिकली फॉर्म के अंदर शॉर्ट के अंदर लिख लेते हैं कि A B I J is equal to summation of R is equal to one N A I R B R J. इसका मतलब कुछ नहीं है, बस जो हमने ये चीज़ की उसी को मैथमेटिकल फॉर्म में लिख दिया ये वाला। तो अगर इस टाइप के फॉर्म के अंदर हमें कुछ दिख जाना तो डरना नहीं है इस वाले फॉर्म से। इसका मतलब यही है कि हम दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं और कुछ नहीं है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी रहती है नॉन कम्यूटेटिविटी ऑफ matrices. हमारे जो matrices है, जैसे हम ए इंटू बी कर रहे हैं तो वो ज़रूरी नहीं कि बी इंटू ए भी बराबर होगा। अब यहाँ पर चेंज आता है हमारे नंबर सिस्टम में, तो क्या है कि वन इंटू टू करो या फिर टू इंटू वन करो, दोनों बराबर ही रह गए। फाइव इंटू सेवन करो या फिर सेवन इंटू फाइव करो, ये भी दोनों हमारे बराबर रह गए। लेकिन, लेकिन इसके अंदर ये ज़रूरी नहीं है। इसके अंदर अगर ए मैट्रिक्स और बी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो वो ज़रूरी नहीं है कि बी मैट्रिक्स और ए मैट्रिक्स के बराबर हो, वो अनइक्वल भी हो सकते हैं दोनों के दोनों। जैसे कि एक एग्जांपल ले लेते हैं, चलो जैसे कि एक ए मैट्रिक्स ये दिया हुआ है और बी मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, तो हमें ए बी निकालना है, बी ए भी निकालना है और फिर बाद में हम देखते हैं कि ए बी और बी ए इक्वल है या नहीं है। तो सबसे पहले जब हमने ए बी निकाला तो हमने ए मैट्रिक्स यहाँ लिख दिया, बी मैट्रिक्स यहाँ लिख दिया। अब चेक करते हैं क्या दोनों मल्टीप्लिकेबल है। तो ये ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री, क्योंकि दो रोज है और तीन कॉलम्स है, तो ये टू क्रॉस थ्री हो गया। सिमिलरली ये हो गया थ्री क्रॉस टू, ये दोनों मल्टीप्लिकेबल है क्योंकि अंदर वाले टर्म मतलब थ्री और थ्री वो दोनों के दोनों हमारे सेम थे, तो ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं। और रिजल्टेंट जो आएगा वो हमारा टू क्रॉस टू का आएगा। अब वो क्या हो जाएगा, हमारा पहला वाला A one one, A one one हो जाएगा हमारा फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करके, मतलब कि one into two plus minus two into four plus three into two, वो हो जाएगा हमारा two minus eight plus six. Similarly second element आ जाएगा हमारा one into three plus minus two into five plus three into one, वो हो जाएगा हमारा three minus ten plus three. A two one, A two one हो जाएगा हमारा सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम का मल्टीप्लिकेशन, मतलब कि minus four into two plus two into four plus five into two, वो हो गया हमारा minus eight plus eight plus ten. और लास्ट एलिमेंट मतलब कि ए टू टू, वो हो जाएगा हमारा सेकंड रो और सेकंड कॉलम का मल्टीप्लिकेशन, मतलब कि minus four into three plus two into five plus five into one, वो हो गया हमारा minus twelve plus ten plus five, simple.
तो इनको सॉल्व करते हैं तो हमारा ये ये वाला मैट्रिक्स कुछ आ जाता है। सिमिलरली अगर हम इसको उल्टा कर देते हैं, मतलब बी इंटू ए कर देते हैं, तो इसका ऑर्डर हो गया थ्री क्रॉस टू और इसका ऑर्डर हो गया टू क्रॉस थ्री। तो इसके अंदर वाले एलिमेंट्स दोनों सेम है, तो ऑर्डर के अंदर अंदर वाले नंबर दोनों सेम है, तो ये दोनों मल्टीप्लिकेबल है। और इसका रिजल्टेंट जो एलिमेंट आएगा वो थ्री क्रॉस थ्री आएगा, क्योंकि बाहर वाला नंबर हमारा थ्री क्रॉस थ्री है, तो ये थ्री क्रॉस थ्री का बन जाएगा। अब ऑब्वियसली हम देख सकते हैं कि क्योंकि ये टू क्रॉस टू का और ये थ्री क्रॉस थ्री का है, तो ये दोनों इक्वल तो है नहीं, लेकिन हमें बोला है कि ये निकालना है तो इसको भी निकाल लेते हैं एक बार, क्या जा रहा है हमारा। तो इसके अंदर फर्स्ट एलिमेंट मतलब कि ए वन वन हो जाएगा हमारा फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम का मल्टीप्लिकेशन, मतलब कि two into one plus three into minus four, तो टू माइनस ट्वेल्व आ गया। सिमिलरली सारे एलिमेंट्स ऐसे निकाले कि जैसे ए वन टू निकाल देंगे फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम का मल्टीप्लिकेशन, तो two into minus two plus three into two, वो हो गया हमारा minus four plus six. Similarly सारे एलिमेंट्स ऐसे निकाल देंगे तो ये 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 सारे इस टाइप से कुछ एलिमेंट्स आ जाएंगे सारे। तो इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारा इस टाइप से कुछ मैट्रिक्स आ जाएगा। तो हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि ए बी तो हमारा ये वाला मैट्रिक्स था, लेकिन बी ए हमारा ये वाला मैट्रिक्स है। तो डायरेक्ट देख के हम बोल सकते हैं कि ए बी और बी ए इक्वल है ही नहीं। इक्वालिटी के लिए क्या चाहिए, दोनों जुड़वा चाहिए, जुड़वे के लिए ऑर्डर भी सेम होना चाहिए। अब ऑर्डर ही सेम नहीं है तो आगे तो क्या ही देखें हम, तो दोनों अनइक्वल प्रूफ हो गया हमारे। इस वाले एग्जाम्पल से हमने एक और बार प्रूफ कर दिया कि कम्यूटेटिविटी matrices में ज़रूरी नहीं कि हो। अगर हमें दो मैट्रिक्स के प्रोडक्ट को दिया हुआ है कि वो जीरो है, मतलब A matrix into B matrix zero है, तो ज़रूरी नहीं है कि उनमें से एक मैट्रिक्स हमारा जीरो मैट्रिक्स होगा। जैसे कि नंबर सिस्टम में तो यही है कि ए इंटू बी दिया हुआ है वो जीरो है, तो इसका मतलब या तो ए जीरो है या तो बी जीरो है। लेकिन मैट्रिक्स में ऐसा नहीं है, ऐसा भी हो सकता है कि दोनों ही जीरो ना हो और हमारा मल्टीप्लिकेशन जीरो आ जाए। जैसे कि इस वाले केस के अंदर, जैसे कि ए एग्जाम्पल ले लेते हैं, ए मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, बी मैट्रिक्स ये दिया हुआ है, इन दोनों को जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारा A matrix into B matrix zero matrix आ रहा है, लेकिन ना ही ये जीरो मैट्रिक्स है ना ही ये जीरो मैट्रिक्स है। तो हम बोल सकते हैं कि product of two matrices is zero, then it is not necessary that one of the matrix is zero matrix. ये चीज़ हमें याद रखनी है।
तो आज के लेक्चर के अंदर जो जो हमने टॉपिक्स पढ़े हैं ना, उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने मार्क करके रखे जो कि तुम्हें आज के लेक्चर के बाद देखने हैं। वो है हमारे एनसीईआरटी के अंदर एग्जाम्पल 3.1 का 1 2 3 4 5 और 10, ये सारे क्वेश्चंस है हमारे formation and order of matrix के। ये वाला जो टॉपिक है इसको प्रैक्टिस करने के लिए तुम ये सारे छः क्वेश्चन एक बार प्रैक्टिस कर लेना, और एग्जाम्पल 1 2 3 ये सॉल्ड एग्जाम्पल्स है एनसीईआरटी के अंदर ही, इन्हें भी एक बार देख लेना, तो तुम्हारा formation and order of matrix हो जाएगा। अगर टॉपिक वाइज करोगे ना तो टॉपिक्स एकदम अच्छे से हो जाएंगे। फिर एक और टॉपिक इसमें पढ़ा था हमने type of matrices. Types of matrices का एक ही क्वेश्चन है, ज़्यादा इसके क्वेश्चन आते नहीं है, जो कि है 3.1 के अंदर एट्थ वाला, मतलब अगर आएगा इसका क्वेश्चन तो इस टाइप से क्वेश्चन आएगा। फिर हमने पढ़ा था equal matrix, equality of a matrix. Equality of a matrix के अंदर एक्सरसाइज नंबर 3.1 के अंदर सिक्स्थ, सेवन्थ और नाइन्थ क्वेश्चन, ये तीन क्वेश्चन है, और एग्जाम्पल नंबर 4 और 5, ये सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं। और लास्ट टॉपिक जो कि हमने पढ़ा था वो था addition and subtraction of a matrix. तो addition and subtraction of a matrices के अंदर कई सारे क्वेश्चन है एनसीईआरटी के अंदर, और ये वाला टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है तो इसे तो करना ही करना है। इसके अंदर क्वेश्चन है 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ये सारे के सारे हैं, मतलब एक्सरसाइज नंबर 3.2 आधी से ज़्यादा तो इससे भरी हुई है।
बाकी एग्जाम्पल्स 6 से लेके 11 तक, ये सारे कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि एडिशन और सब्ट्रैक्शन ऑफ अ मैट्रिक्स के अंदर आते हैं, इसको प्रैक्टिस कर लो। और बाकी भी किसी बुक्स के अंदर तुम्हें इस टाइप के क्वेश्चंस मिले तो उन्हें भी प्रैक्टिस कर लेना। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा ही ये वाले टॉपिक्स स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। So that's all for today's lecture. फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।